Hello friends, welcome to HP exam crack. तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नोटिफिकेशन जो कि इशू किया गया है CSK PALAMPUR UNIVERSITY द्वारा। तो जो कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर है, इसके द्वारा एक एडवर्टाइजमेंट इशू किया गया है जो कि आपके नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए है और कैटेगरी सी की ये पोस्ट है। देखते हैं कि इसकी आगे डिटेल क्या-क्या रहेगी। सबसे पहले आपको बता दें कि ये कॉन्ट्रैक्ट पे ये जो भी भर्तियां हैं वो कॉन्ट्रैक्ट पे की जाएगी और आवेदन जो शुल्क है वो आपका जनरल के लिए पाँच सौ साठ रुपये रहेगा, जो कि बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से आपको पे करना है। और इसके साथ ही यदि आप अ, किसी रिज़र्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको वन फोर्टी रुपीज़ पे करने होंगे। तो नेक्स्ट देखते हैं सबसे इम्पोर्टेंट इसमें क्या है, वो है कि आपकी जो लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है सबमिशन की वो कब है, तो वो है आपकी तीस आठ दो हज़ार बाईस। तो ये दिन ये आपको याद रखना है क्योंकि तीस तारीख तक आपका एप्लीकेशन फॉर्म वहाँ पर पहुँच जाना चाहिए। और इसके साथ यदि ट्राइबल एरिया से बिलोंग करता है कोई तो उसका एप्लीकेशन फॉर्म पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस शाम पाँच बजे तक वहाँ पर पहुँच जाना चाहिए यूनिवर्सिटी में। तो ये थी इससे इम्पोर्टेंट जो अपडेट। नेक्स्ट देखते हैं कि कौन-कौन सी पोस्ट है तो और उनका रिजर्वेशन ब्रेकअप क्या क्या है। सबसे पहले टेक्निकल असिस्टेंट की है जो ग्रेड टू की है, फील्ड की ये जॉब है और ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस ये रहेगी। लेवल नाइन में ये फॉल करती है और नंबर ऑफ पोस्ट है फाइव, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए थ्री, ई डब्ल्यू एस के लिए एक और एस सी के लिए भी एक है। सेकंड है आपकी फील्ड असिस्टेंट, तो फील्ड असिस्टेंट भी आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रहेगी। कुल जो अनरिजर्व के लिए वो है चार पोस्ट है। नेक्स्ट है वेटनरी फार्मासिस्ट, वेटनरी फार्मासिस्ट की मात्र एक पोस्ट है, तो आप देख सकते हैं, और ये रिजर्व रहेगी ओ बी सी के लिए। और यदि आप क्लर्क की बात करें तो क्लर्क की भी इसमें पोस्टें निकाली गई है, लेकिन ये जो है पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए जो है वो रिजर्व रहेगी। तो ओनली जो इस कैटेगरी के लोग हैं वही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो एक पोस्ट ये रहेगी क्लर्क की। नेक्स्ट है लेबोरेटरी अटेंडेंट है जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भरी जाएगी। तो और ये भी जो डिपेंडेंट सन है, daughter and wives of S C ex serviceman, if the eligible suitable candidate is not available the post will be filled from the respective residuary category that is S C. तो ये भी आपकी इस कैटेगरी के लिए रिजर्व रहेगी। तो ये थी आपकी इससे जुड़ी हुई जानकारी। और अब इसके बारे में जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है इन पोस्टों की वो दी गई है, जैसे कि टेक्निकल असिस्टेंट के लिए आपका बीएससी और अलाइड साइंसेज में होना ज़रूरी है, और उसके साथ साथ ही फील्ड असिस्टेंट के लिए मैट्रिक विद सर्टिफिकेट और डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर का होना बहुत ज़रूरी है। बाकी आप देख सकते हैं कि यदि आपने इसमें से कोई और भी एसेंशियल जो डिज़ायरेबल और एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है वेटरनरी फार्मासिस्ट, जिसके लिए आपको प्लस टू पास होना ज़रूरी है, और साथ ही आपके पास जो है टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए जो कि वेटनरी फार्मासिस्ट का ट्रेनिंग कोर्स का होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका क्लर्क, तो क्लर्क के लिए जो कि पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए रिजर्व्ड है, इसके लिए भी आपके सिंपल टेन प्लस टू चाहिए और आपकी जो मिनिमम स्पीड है टाइपिंग की वो थर्टी वर्ड्स पर मिनट होना ज़रूरी है। अगर और हिंदी में अगर यदि कोई टाइप करना चाहते हैं तो पच्चीस वर्ड पर मिनट की आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। और नेक्स्ट देखते हैं क्या है। लेबोरेटरी अटेंडेंट है। लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए ten plus two with science और equivalent to ten plus two with science और matric with two years experience in a science laboratory, तो ये होना ज़रूरी है। तो इसी प्रकार से आपको मोड ऑफ सिलेक्शन भी बताया गया है कि किस प्रकार से रहेगा। वो जैसे टेक्निकल असिस्टेंट के लिए रहेगा। स्क्रीनिंग के जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का, तो सिलेबस आपका मेंशन किया गया है और आराम से आप देख सकते हैं। फील्ड असिस्टेंट के लिए भी इसी प्रकार से ऑब्जेक्टिव टाइप जो स्क्रीनिंग टेस्ट है वो कंडक्ट किया जाएगा। वेटरनरी फार्मासिस्ट हो या क्लर्क हो, सभी के लिए आपके ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट और जो आपकी रिस्पेक्टिव फील्ड है उसमें उसके क्वेश्चन जो है उसमें पूछे जाएंगे। और नंबर ऑफ़ मार्क्स जो है वो भी बताए गए हैं कि हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्ज़ाम होगा। उसके बाद जो एज लिमिट है वो बताई गई है कि not below eighteen years, तो 18 साल से ऊपर कोई जो भी है तो वो इसके लिए एलिजिबल है और अप्लाई कर सकते हैं। बाकी फिर से वही बताया गया है लास्ट में कि जो जनरल इंस्ट्रक्शंस है कि तीस आठ दो हज़ार बाईस तक शाम को पाँच बजे तक आपका जो फॉर्म है वो कैंपस में पहुंच जाना चाहिए लास्ट में। और इसमें बताया गया है कि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपने रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू ही सबमिट करना है और जो डिपॉजिट होगा आपका वो आपका होगा office of the deputy registrar, तो वहाँ पे आपने ये फॉर्म जो है ये भेजना है रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से। उसके बाद आपको जनरल इंस्ट्रक्शन बताई गई है और कुछ जैसे आपको होता ही है हर फॉर्म में लास्ट में दी जाती है कि fee fee once deposited shall neither be refunded nor adjusted. तो और देखते हैं क्या है इसमें। बाकी यदि आप किसी भी प्रकार की इसमें अधिक जानकारी चाहते हैं तो सबसे लास्ट में इसमें दिया गया है कि फॉर फॉर फर्दर डिटेल्स आप इन कॉन्टैक्ट्स पे जो डिप्टी रजिस्ट्रार है रिक्रूटमेंट उन PALAMPUR UNIVERSITY के उनसे बात कर सकते हैं zero one eight nine four two three zero three six seven पर। इस पर आप कॉल कर सकते हैं और एक्सटेंशन इनका रहेगा आगे, टेलीफोन एक्सटेंशन है वन फाइव ज़ीरो, आप बोल सकते हैं कि वन फाइव ज़ीरो पे आपने बात करनी है तो आपका वहाँ पे ये बात करवा देंगे। और दस बजे से लेकर पाँच बजे के बीच में ही आप कॉल करें अगर किसी भी प्रकार की आपकी क्वेरी है। तो ये थी इस नोटिफिकेशन से जुड़ी हुई सभी जानकारी, मैं जो इम्पोर्टेंट जितनी भी जानकारी थी। इसी प्रकार की नोटिफिकेशन के लिए बने रहिए HP EXAM CRACK के साथ। Till then keep watching, keep studying.